नमस्कार, मेरा नाम ब्रिज द्विवेदी है, आप देख रहे हैं Live Law. भारतीय संसद का Monsoon सत्र शुरू हो चुका है। सत्र के दूसरे दिन Hyderabad Lok Sabha सांसद asaduddinowaisi ने कानून और न्याय मंत्रालय से पूछा, क्या ये सच है कि पिछले पांच सालों के दौरान सभी जजों में नियुक्त उन्यासी प्रतिशत जज उच्च जातियों से हैं? ये पिछड़े और अल्पसंख्यकों के साथ असमानता है। उन्होंने आगे पूछा, क्या साल 2018 के बाद से कुल पाँच सौ सैंतीस जजों में से उच्च जातियों के अलावा केवल दो दशमलव छह प्रतिशत अन्य वर्गों से हैं? क्या सरकार ने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और High Court के चीफ जस्टिस से सामाजिक विविधता और सामाजिक न्याय के मुद्दे का जिक्र किया है? आखिरी में उन्होंने ये भी पूछा, क्या जजों की नियुक्ति में collegiumsystem लागू होने के बाद स्थिति और खराब हो गई है? कानून मंत्रालय ने जवाब में कहा, दी गई जानकारी के मुताबिक साल 2018 से अब तक कुल 604 High Court जजों की नियुक्ति हुई है, जिनमें चार सौ अट्ठावन जज General Category के हैं, 18 जज एससी कैटेगरी के हैं, 9 जज एसटी से हैं, 72 जज ओबीसी कैटेगरी के हैं, 34 जज अल्पसंख्यक हैं और बाकी बचे 34 जजों की जानकारी उपलब्ध नहीं है। जवाब में आगे कहा गया कि supreme court और High Court के जजों की नियुक्ति भारतीय संविधान के अनुच्छेद 124, 217 और 224 के तहत की जाती है, जो कि किसी भी जाति या वर्ग के लिए आरक्षण प्रदान नहीं करता है। कानून मंत्रालय ने यह भी कहा कि जजों की नियुक्ति के लिए प्रस्ताव भेजते समय सरकार High Court के चीफ जस्टिस से अनुरोध करती है कि जजों की नियुक्ति में सामाजिक विविधता सुनिश्चित करने के लिए अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यकों और महिला उम्मीदवारों पर उचित विचार किया जाए। आखिरी में मंत्रालय ने कहा कि सरकार supreme court और High Court में जजों की नियुक्ति supreme court collegium की सिफारिश के आधार पर करती है। इसी तरह की कानून से जुड़ी खबरें देखने के लिए Live Law को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। साथ ही कानूनी खबरें पढ़ने के लिए आप Live Law की हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। शुक्रिया।